अभी हम लोग 2 दिसंबर 2018 को हुए वन रक्षक परीक्षा का इवनिंग शिफ्ट का पेपर देखेंगे। पहले हम लोग इसमें हिंदी देखेंगे और फिर थोड़े समय बाद इसका जीएस देखेंगे। इसमें जो आयोग ने आंसर दिया है मैं उसी को टिक कर रहा हूँ, बाकी उसमें कुछ ना कुछ एक दो क्वेश्चन गलत होंगे, उसको हम लोग अपना आगे समझते रहेंगे। पहला क्वेश्चन पूछा गया था, देशज शब्द छाटिए। चार ऑप्शन थे, तारीख, डिबिया, सूरज, जन्म। आयोग ने इसका जो सही आंसर माना है वह आंसर बी को माना है, यानी डिबिया को। दूसरा क्वेश्चन, कौन सा व्यंजन संधि नहीं है? इसमें आयोग ने चार ऑप्शन दिए, उद्धरण, तद्वित, वागजाल और रसायन। तो इसमें तो सीधा सीधा दिख रहा है कि रसायन जो है ये व्यंजन संधि नहीं है। फिर ये था स्तुत्य का विलोम क्या होगा? स्तुत्य का विलोम हेय होगा, ऑप्शन नंबर सी। और खगेश का पर्यायवाची है, खगेश का पर्यायवाची होगा वासुदेव, वाक, वैनते और विधु। इन चारों में से खगे का पर्यायवाची बताना था और खगे का पर्यायवाची होगा सी वैनतेय। ठीक है, जिसकी ध्वनि मुख से निकलती है वे क्या हैं? ठीक है, तो जिनकी ध्वनि मुंह से निकलती है वे क्या हैं? क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें निर निरनुनासिक स्वर, option number D. Question number छः, क्वेश्चन नंबर छः में ये पूछा गया था कि दीर्घ का वर्ण विच्छेद है, दीर्घ शब्द का वर्ण विच्छेद है, और इसमें जो सही ऑप्शन होगा वह होगा पहला द हलंत वाला प्लस ऋषि प्लस ग हलंत प्लस अ, इसका ऑप्शन ए सही होगा। फिर अशुद्ध शब्द है, ऑप्शन पहला था अनसुया, दूसरा ऐनक, तीसरा संकट और था चौथा संशय। तो इसमें जो अशुद्ध शब्द है वह है सी संकट। फिर था लश्कर में ऊँट बदनाम, इस मुहावरे का अर्थ बताना था। तो लश्कर में ऊँट बदनाम का होगा दोष किसी और का और बदनामी किसी और की, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। ठीक है, फिर था सही वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर नौ में सही वर्तनी वाला जो शब्द है वह है शुश्रूषा, यानी ऑप्शन नंबर बी। भविष्य काल की क्रिया को बहुवचन बनाने में बनाने में ए ए पर क्या होता है? ठीक है, तो ए पर क्या होता है? तो इसका ऑप्शन होगा बी चंद्रबिंदी या अनुस्वार, चंद्रबिंदी या अनुस्वार। फिर हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में चार शब्द दिया है और ये पूछा गया था कि इसमें से स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है। ऑप्शन था सलाद, सनक, सारस और सलाम। इसमें जो होगा सही होगा वो होगा सनक।
ठीक है ना। फिर अयादि संधि, अयादि संधि बताना था कि अयादि संधि इसमें से कौन है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में अयादि संधि है नौ धन एक, यानी ऑप्शन नंबर डी। फिर अगला क्वेश्चन था अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। अव्ययी भाव समास का उदाहरण है इसमें पल पल, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर चौदह, चौदह में था ये विशेषण बताइए, विशेषण पूछा था, विशेषण बताइए क्षम्य, फेन, शिक्षा, भ्रम। तो विशेषण जाहिर सी बात है इसमें दिख रहा है सीधे सीधे कि क्षम्य है। फिर अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इसमें था ब उपसर्ग किसमें है। ब उपसर्ग किसमें है, तो ब उपसर्ग ऑप्शन चार हैं, बदबू, बदौलत, बदनाम, बदहजमी। तो इसमें जो ब उपसर्ग है ये क्वेश्चन ऑप्शन नंबर बी बदौलत में है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सिक्सटीन में ये पूछा गया था विदेशज शब्द है, विदेशज, तो विदेशज शब्द में जो है ना सोलह में चश्मा, जूता, जीभ, वायु, इसमें जो चश्मा है ये विदेशज है। निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द को छांटिए, तद्भव बताना था क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में। तो इसमें नासिका, बच्चा, ग्रीष्म और लक्ष्मी, इसमें जो बच्चा है क्वेश्चन ऑप्शन नंबर बी ये तद्भव है। फिर चिर अब्लिक चीर का अर्थ क्या होता है, ठीक है ना, चिर आब्लिक चीर का अर्थ क्या होता है, तो इसमें होगा चिर मतलब पुराना और चीर माने होता है कपड़ा, ऑप्शन नंबर सी। फिर प्राणदा के लिए अनेक शब्द हैं, प्राणदा के लिए अनेक शब्द है क्वेश्चन नंबर बी में। इसमें होगा प्राण रहने का मंत्र, जीवन देने वाली दवा, जीवन चाहने वाली राह या प्राण रहने का अभ्यास। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही होगा, जीवन देने वाली दवा। क्वेश्चन नंबर बीस में ये पूछा गया था कि मिश्र वाक्य क्या है। ऑप्शन चार थे, उसने अपना घर लुटा दिया, दूसरा सूरज उगने पर कुहासा फट गया, तीसरा उसके पास जो कुछ था वह खो गया, और ऑप्शन नंबर डी था उसका सब कुछ खो गया। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा वह होगा सी, वह होगा सी, उसके पास जो कुछ था वह खो गया, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में था सड़कें चौड़ी बनाई गईं, इसमें चौड़ी क्या है। सड़कें चौड़ी बनाई गई, इसमें चौड़ी क्या है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, तो इसमें है बी यानी पूरक। फिर बाईस में ये पूछा जा रहा है वह क्यों नहीं आया, इसलिए क्योंकि वह बीमार था, ठीक है, वह क्यों नहीं आया इसलिए क्योंकि वह बीमार था, यहाँ की से क्या बोध होता है, ठीक है, तो यहाँ की से बोध क्या होता है? ऑप्शन नंबर वन अथवा बी जोड़ने का, सी कारण और डी और। तो इसमें हम लोग को सीधे सीधे दिख रहा है कि ये जो है ना, ये एक कारण बता रहा है, यानी ऑप्शन नंबर सी। फिर क्वेश्चन नंबर तेईस, मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा का काल, तो ये सीधे सीधे याद होना चाहिए, 500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी तक, यानी ऑप्शन नंबर ए। अंतस्थ और उष्म वर्ण कितने हैं? अंतस्थ और उष्म वर्ण दोनों मिला करके आ, कितने हैं? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का आपका ऑप्शन बनेगा बी आठ। ठीक है, मताय के किस संधि का उदाहरण है? पच्चीस में आपका सी हो जाएगा, ये हो गया वृद्धि संधि, ए की मात्रा लगी हुई है तो ये हो गई वृद्धि संधि। ये हो गया क्वेश्चन नंबर पच्चीस। क्वेश्चन नंबर छब्बीस में आपसे पूछा गया भील का स्त्रीलिंग बताइए। तो भील का जो स्त्रीलिंग होता है ना, वह होता है भीलनी, भ पर बड़ा ई की मात्रा और ल और नी, ऑप्शन नंबर बी। 27 में है धातु के अंत में जोड़े जाने वाले प्रत्यय हैं। धातु के अंत में जोड़े जाने वाले प्रत्यय हैं, ये होते हैं कृत प्रत्यय, ऑप्शन नंबर बी। जयपुरी का स्थानीय नाम है, जयपुरी का स्थानीय नाम है, 28 में था क्वेश्चन, इसका स्थानीय मान है डू डा ढी सी। फिर यह है र का विवरण है, र के बारे में आपको बताना था, तो र का विवरण है ये वत्स्य है, लुंठित भी है, सघोष भी है, अल्प प्राण व्यंजन है, ऑप्शन नंबर ए। फिर तीसवां, उसने एक मुकदमा दायर किया, इसका अंग्रेजी में क्या होगा? तो इसमें अंग्रेजी का मैं इसको ट्रांसलेट करना था, तो ही फील्ड ए सूट, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। फिर आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, ग्रामीण लोग यहाँ अधिकतर निरक्षर हैं, अंग्रेजी में इसको कैसे आप लिखेंगे? तो थर्टी वन में ये हो जाएगा D, the villagers are here are mostly illiterate. फिर thirty two, the teachers was a man of fearless spirit, इसको आपको हिंदी में बताना था, तो इसका हिंदी ये होगा ऑप्शन नंबर सी, शिक्षक निर्भीक व्यक्ति थे। Question number thirty three, the magistrate order and in inquiry, इसका हिंदी में क्या होगा, यानी इसका हिंदी में ट्रांसलेशन करना था, तो इसका हिंदी में होगा मजिस्ट्रेट ने जांच के आदेश दिए, ऑप्शन नंबर बी। फिर लेखक को क्या बोध हुआ, अब यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि एक पैराग्राफ होना चाहिए था, लेकिन वो पैराग्राफ यहाँ पे है नहीं, ठीक है, तो देखा जाता है इसका क्या होता है। थर्टी फोर में ए, ज्ञान की तीव्र इच्छा, ऑप्शन नंबर ए, ज्ञान की तीव्र इच्छा।
तो लेखक को क्या बोध हुआ? तो इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए, ज्ञान की तीव्र इच्छा। फिर अगला क्वेश्चन ये था कि लेखक को क्या जरूरत थी? इसका आंसर होगा आपका डी, जिंदगी की तब्दीली। Question number thirty six, question number thirty six में ये था कि राख होने से क्या बात है, राख होने की बात क्या है? तो इसमें है बी, मुक्त हृदय दान, ऑप्शन नंबर बी। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, मेरी इच्छा है, थर्टी सेवन में ऑप्शन माना गया है दलदल को पार कर जाना, यानी सी। निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया छांटिए, तो इसमें दिया था चलना, सोना, मुस्कुराना और लिखना। तो इसमें से सकर्मक क्रिया जो होगी वह होगी लिखना, यानी डी। और फिर थर्टी नाइन में कौन सा शब्द अंधकार का पर्यायवाची है? तो अंधकार का जो पर्यायवाची है वह है अमावस्या, यानी सी। फिर अगला क्वेश्चन, सही अर्थ वाला शब्द युग्म कौन सा है? आकार, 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 खान, आकृति, कुल, कुल बराबर वंश शीतल, निर्जर, निर्झर बराबर शून्य झरना और सरसर बराबर बाण भला आदमी। तो इसमें सही अर्थ वाला जो ऑप्शन होगा वह होगा ऑप्शन नंबर ए, आकर, आकार और खान आकृति। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में ये पूछा गया था कि जो कम खर्च करता हो उसके लिए एक वर, एक वाक्यांश क्या होगा? तो जो कम खर्च करता है उसको एक वर्ड यूज किया जाता है मितव्ययी, ऑप्शन नंबर सी। शब्द, शुद्ध शब्द कौन सा है? तो अब इसमें शुद्ध शब्द छांटना था, चिन्ह, कृपया, दवाइयाँ और निर्भर। शुद्ध शब्द कौन सा है? इसमें है डी, निर्भर शुद्ध शब्द। निम्नलिखित में से कर्ता कारक वाला वाक्य छांटिए, कर्ता कारक वाला वाक्य छांटिए, ये होगा मोहन को जाना है, ये कर्ता कारक वाला वाक्य है। निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द छांटिए, तो चौवालीस में पुल्लिंग शब्द छांटना था, चाहत, रंगत, मेहनत, आहार। तो इसमें आपका ऑप्शन बनेगा आहार, डी। पति शब्द का अविभक्ति बहुवचन होता, पति शब्द का अविभक्ति बहुवचन जो होता है ये भी पति ही होता है, 45 में सी। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 46 है। 46 में ये पूछा गया था निम्नलिखित निर्देशक चिन्ह में से निर्देशक चिन्ह कौन सा है? तो इसमें जो निर्देशक चिन्ह होता है ना, ये होता है डी, ये जो ऐसे डैश लगा दिया जाता है ये निर्देशक चिन्ह के जैसा यूज किया जाता है। सदा एक समान रहने पर लोकोक्ति प्रयुक्त होती है। इसमें आपका आंसर बनेगा सावन हरे न भादो सूखे, ऑप्शन नंबर बी।
श्रवण सॉरी शास्त्र प्रवीण महाविद्यालय में पीताम्बर धारण करने आते हैं, ठीक है। अब इसमें फिर इस, इस लाइन पे पूछा जा रहा है कि उस वाक्य में तत्पुरुष समास कौन से शब्द में है। तत्पुरुष समास पूछ रहा है किस शब्द में है, तो इसमें 48 में आपके ऑप्शन बनेगा ए, शास्त्र प्रवीण ए। फिर 49 में, 49 में पूछा गया एजेंडा is send here, फिर डैश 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 के लिए हिंदी में क्या होगा, तो इसका आपका आंसर होगा ए, कार्यसूची साथ भेजी जा रही है। फिर एज मेंशन there इन के लिए हिंदी में क्या होगा, तो इसके लिए आपका जो हिंदी वाक्य बनेगा वह बनेगा जैसा कि उसमें उल्लेख किया गया है, option number A. Question number 51, 51 में पूछा गया था कि कौन सा काकल्य शब्द है। काकल्य शब्द जब ये पूछा गया तो शुरू में तो किसी को समझ में नहीं आया, बहुत सी बुकों में भी नहीं है, लेकिन अब इसका आंसर लगभग लगभग लोगों को पता चल चुका है। और काकल्य जो वर्ण होता है वह होता है हाँ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काकल्य वर्ण कौन सा होता है, तो ये होता है हाँ। 51 में हो गया आपका सी। 52 में य का उच्चारण स्थान क्या है, तो य का उच्चारण स्थान जो होता है ना वह तालु होता है, ऑप्शन डी में मौजूद है। उपसर्ग बताइए, अतीन्द्रिय, अतीन्द्रिय में उपसर्ग बताना था और इसमें उपसर्ग होता है अति, ऑप्शन नंबर ए। अध्याहार का अर्थ है, अध्याहार का क्या अर्थ होता है, तो 54 में होगा सी, वाक्य में कर्ता और कर्म का जुड़ जाना अध्याहार कहलाता है। एक ही विधेय हो जिसमें उसे क्या कहेंगे, ठीक है, तो 55 में भी सी सरल वाक्य कहेंगे उसमें, उसको वह आपका सरल वाक्य हो गया 55। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 56, 56 में ये पूछा गया था कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है, तो स्त्रीलिंग शब्द जो है ना 56 में ए है, छाछ, तिल, काढ़ा, टेसु। इसमें जो छाछ है ये जो है ये स्त्रीलिंग है। कौन सा समुच्चय बोधक अव्यय नहीं है, कौन सा अव्यय इसमें से समुच्चय बोधक नहीं है, तो 57 में आपका आंसर जो है, आपको ऑप्शन जो दिए गए थे ये दिया गया था अर्थात, एत एव, अथवा और आजन्म। इसमें जो आजन्म है ऑप्शन नंबर डी ये समुच्चय बोधक नहीं है। कृताकृत का समास है, कृताकृत में कौन सा समास है, तो इसमें समास आपका बनेगा कर्मधारय, ऑप्शन नंबर सी। तद्भव शब्द है, चार वर्ड हैं, इसमें से तद्भव शब्द आपको बताना है, तो इसमें से जो तद्भव शब्द बनेगा सुर्ख, सत, ढाई और भक्त, इसमें से बताना है। इसमें होगा ढाई जो है ये तद्भव शब्द है। स्त्री शब्द का विशेषण है, स्त्री शब्द का विशेषण इसमें स्त्रैण यानी ऑप्शन नंबर डी। फिर आता है question number sixty one. Question number sixty one में आपसे पूछा गया ऋतु का अर्थ है, ऋतु का अर्थ है, और इसमें आपका सिक्सटी वन में सही होगा डी, ऋतु का अर्थ होता है डी। फिर शोक करना के लिए मुहावरे हैं सिक्सटी टू में, शोक करना के लिए तो इसके होगा सिर भारी होना, सिर चढ़ाना, सिर पीटना, सिर पर सवार होना, इसमें सही होगा सिर पीटना, ऑप्शन नंबर सी। सिक्सटी थ्री में था भुर्जा का संधि विच्छेद होगा, तो भुर्जा का जो संधि विच्छेद होगा वह होगा भू प्लस ऊर्जा, ऑप्शन नंबर सी। वचनामृत समस्त पद का विग्रह होगा, वचनामृत समस्त पद का विग्रह होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, इसमें होगा वचन रूपी अमृत, ऑप्शन इसका डी सही था। फिर है हींग लगे न फिटकरी रंग भी चोखा होए, ठीक है ना, इस लोकोक्ति का अर्थ पूछा गया था। तो इस लोकोक्ति का अर्थ लगभग लगभग सबको पता होगा कि इसका होता है बिना खर्च अच्छा काम हो जाना, ये हो गया बी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स हम लोग देखते हैं। सिक्सटी सिक्स में पूछा गया था बिना पलक झपकाए के लिए एक शब्द है, तो बिना पलक झपकाए के लिए एक शब्द जो होता है वह निर्निमेष होता है, सी। अर्ध विवृत स्वर कौन सा है? सिक्सटी सेवन में अर्ध विवृत स्वर ये होता है ए, ऑप्शन नंबर बी। फिर आता है सिक्सटी एट, सिक्सटी एट में पूछा गया प्रज्ञा चसु के लिए वाक्यांश, प्रज्ञा चसु के लिए वाक्यांश सिक्सटी एट में इसके लिए होगा बी, बुद्धि जिसका नेत्र हो, ऑप्शन नंबर बी सही है। फिर सिक्सटी नाइन में शुद्ध वाक्य पूछा गया, तो वाक्य आपके सामने है, गाय के पूंछ होती है, उसकी बेटी हुई, गोपाल को लड़का हुआ और मर्द की दाढ़ी होती है। तो इसमें जो सही ऑप्शन है वह है ए, गाय के पूंछ होती है। सेवेंटी, वह आई हो तो मेरी चिट्ठी उसे दे देना, इसमें बताना है कि कौन सा काल है। तो इसमें जो है सेवेंटी में बी होगा, संभाव्य वर्तमान है। सेवेंटी वन देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन में पूछा गया स्त्रीलिंग अलग कीजिए, इसमें स्त्रीलिंग शब्द बताना था, हुलास, हरकत, हमला और हवाला। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर बी है हरकत, ये जो है ना ये स्त्रीलिंग शब्द है। सभी चिट्ठियां डाक से भेजी गईं, इसमें कर्ता कौन सा है? ठीक है, क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया कि सभी चिट्ठियां डाक से भेजी गईं तो इसमें कर्ता क्या है? तो इसमें जो कर्ता है ना वह हो जाएगा आपका चिट्ठियां भेजी क्या गई, चिट्ठियां भेजी गई, इसलिए जो कर्ता है वह होगा डी ऑप्शन नंबर, ठीक है, चिट्ठियां। फिर 73 में विसर्ग संधि है, 73 में पूछा गया विसर्ग संधि है, तो विसर्ग संधि जो होती है ना इसमें है निष्काम, ए। सेवेंटी फोर में दुर्गा का पर्यायवाची, सेवेंटी फोर में दुर्गा का पर्यायवाची ऑप्शन भारती, श्री, धात्री और ज्योत्सना। सेवेंटी फोर में आंसर बनेगा सी धात्री। सेवेंटी फाइव, संज्ञा की द्विरुक्ति रुक्ति हो तो उसके बीच कौन सा चिन्ह आता है? ठीक है, कौन सा चिन्ह आता है? तो इसमें आपका है अवतरण, योजक, कोष्ठक और निर्देशक। सेवेंटी फाइव में आपका ऑप्शन बनेगा बी योजक। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स में पूछा गया, श्याम को पुस्तक पढ़नी है, यह किस वाच्य में है? तो सेवेंटी सिक्स में ये जो है ना, ये कर्मवाच्य में है, ऑप्शन नंबर डी। कुजगह फोड़ा और ससुर वैद्य कहावत का अर्थ क्या है? सेवेंटी सेवन में इसका अर्थ बनेगा धर्म संकट की स्थिति, ऑप्शन नंबर डी। सेवेंटी एट में अचूक विशेषण के साथ उपर्युक्त संज्ञा कौन सी है? अचूक विशेषण के साथ उपर्युक्त संख्या जो, उपर्युक्त संज्ञा जो है वह निशाना। क्रियार्थक संज्ञा, क्रियार्थक संज्ञा सदा किस रूप में रहती है? तो क्रियार्थक संज्ञा जो है ना हमेशा एक वचन पुल्लिंग में रहती है, ऑप्शन नंबर बी। और 80 में दुकाल में कैसा उपसर्ग है? दुकाल में कैसा उपसर्ग है? तो इसका आंसर होगा सी, इसका आंसर होगा सी हिंदी। ठीक है, तो इस तरह से अभी हम लोगों ने हिंदी को समाप्त किया। थोड़ी देर में मैं जीएस का भी पोर्शन अपलोड करूंगा। तब तक के लिए thank you.